हेलो एवरीवन, आज है तीन जुलाई और एक बहुत बड़ी खबर है जो निकल कर आ रही है HDFC Bank के तरफ से। अगर आज आप देखोगे तो शेयर ने तीन परसेंट की तेज़ी दिखाई है। अपने सारे इन्वेस्टरों को आज इन्होंने पूरी तरह से खुश कर दिया है। काफ़ी दिनों के बाद शेयर में इतनी ज़्यादा हमें तेज़ी देखने को मिली है और शेयर ने अपना पुराना बावन वीक हाई को भी ब्रेक कर दिया है और इस बार उन्होंने अपने नया हाई बनाया है जो कि सेवनटीन हंड्रेड नाइन्टी फोर रुपीज़ का हमें देखने को मिल रहा है। बहुत सारे एनालिस्ट हैं और बहुत सारे ब्रोकरेज फर्म की तरफ से इनके टारगेट दिया गया था कि शेयर 1800 1900 को जल्द ही क्रॉस करता हुआ देखने को मिलेगा। शेयर तो 1800 के पास पहुंच भी चुका है। इन्होंने अपने पुराने जो भी रिकॉर्ड है सारे को रिकॉर्ड को ब्रेक कर दिया। और इसके पहले भी वीडियो मैंने बताया था कि HDFC Bank बहुत ही जल्द 1800 के आसपास जा सकता है और फाइनली आज वो दिन है जिस दिन इन्होंने अपने 1800 के लगभग पास पहुंच चुके हैं। इतनी बड़ी तेज़ी के पीछे का कारण क्या है हम उसे देख लेते हैं। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो HDFC Bank share prices jumps over three percent to record high as F I share holding lift M S C I weight increase potential. H D F C का जो प्राइसेस में हमें तीन परसेंट की तेज़ी देखने को मिल रही है, इसका जो रीज़न है वो है एफ आई जो शेयर होल्डर है उन्होंने एम एस I C I का जो वेट है उसको बढ़ाया है, संभावना को उन्होंने बढ़ाया है, जिसके कारण जो HDFC Bank है इसमें पोटेंशियल बढ़ चुका है और जिसके कारण हमें शेयर्स में इतनी बड़ी आज तेज़ी देखने को मिली है।
जो बताया गया
अगर आप आज देखोगे तो HDFC Bank share prices rallied as F I's holding in the bank below fifty five percent. F I's में जो शेयर होल्डर जो हमें देखने को मिल रहा था उसमें थोड़ी गिरावट आई है, लेकिन इन्होंने लीड किया है significant weight change from three point eight percent to seven point two percent का। काफ़ी बड़ी वेट है जो है जिसको इन्होंने चेंज किया है और जो पोटेंशियल है, जो भी इन्फ्लोज का कैश का जो हमें इन्फ्लोज देखने को मिल रहा था पहले 3.2 बिलियन, अब वो बढ़कर 4 बिलियन के आसपास हमें देखने को अब जल्द ही मिल सकता है, जिसके कारण HDFC Bank में आज इतनी बड़ी तेज़ी हमें देखने को मिली है। तो समझ सकते हैं दोस्तों, एम एस सी आई इंडेक्स जो होता है उसमें जो वेटेज है HDFC Bank का पहले काफ़ी गिरा हुआ था और जिस तरह से लगातार एफ आईज़ की तरफ से होल्डिंग बढ़ती जा रही थी HDFC Bank में, इसका रीज़न हुआ कि इनका जो पोटेंशियल था उसको इन्होंने बढ़ा दिया है और शेयर में अब आ गई है काफ़ी बड़ी तेज़ी। ऐसे ही according to the estimate by Nuvama की तरफ से कुछ बताया गया है कि सेम टू सेम उन्होंने भी यही कहा है कि जो इन्फ्लोज है वेट चेंज जो हुआ है 3.8% से 7.2 टू 7.5%, पोटेंशियली जो इन्फ्लो होगा कैश का वो 3.2 बिलियन टू 4 बिलियन के आसपास हमें देखने को मिल सकता है। ये किसका मानना है? नुवामा की तरफ से ऐसा मानना है। कुछ बड़े-बड़े एनालिस्ट हैं जो इन्होंने अपने तरफ से टारगेट दिया है और उनका मानना है कि शेयर एक अच्छे प्राइसेस पे हमें देखने को मिल सकता है। जैसे कि अगर आप देखोगे तो जेफरीज ने पहले भी HDFC Bank के ऊपर अपना बाइंग का रेटिंग दिया हुआ था और इन्होंने अपना बाइंग का रेटिंग मेंटेन किया है HDFC Bank में और इन्होंने अपने टारगेट प्राइसेस में थोड़ी सी बढ़ोतरी की है और इस बार हमें 1880 पर शेयर का हमें प्राइसेस देखने को मिलेगा। मतलब यहाँ से लगभग हम सौ रुपये ऊपर हम देख देख सकते हैं HDFC Bank में लगभग अप्रॉक्स सात से आठ परसेंट की तेज़ी यहाँ तक आएगी, ऐसा मानना है जेफरीज का। सेम टू सेम ऐसे ही एक यूएस यूबीएस बिलीव करते हैं कि अगर एमएससीआई वेट इंक्रीज हुआ है, जिसके कारण जो इनका इनफ्लो है कैश का जो थ्री से सिक्स पॉइंट फाइव बिलियन हमें देखने को मिलेगा HDFC Bank में, which is partially factored in the recent rally, a report said ये कहता है। The brokerage firm has a buy call on HDFC Bank. Brokerage के तरफ से बाइंग का कॉल दिया गया है HDFC Bank के ऊपर और टारगेट जो प्राइस दिया है इन्होंने 1900 पर शेयर का इन्होंने बताया है। मतलब लगभग अगर आप देखोगे तो सारे जो ब्रोकरेज हम हैं उनके तरफ से यही हमें देखने को मिल रहा है कि बहुत ही जल्द ये अपने पुराने प्राइसेस को वापस पा सकता है HDFC Bank. क्योंकि अगर हम देखेंगे तो after a long period of lull HDFC Bank share prices rally nearly twenty percent in the past three month. मतलब पिछले तीन महीने के अंदर शेयर ने ट्वेंटी परसेंट का रिटर्न दिया है। शेयर एक समय लगभग साढ़े तेरह सौ के आसपास पहुंच चुका था, बहुत बड़ी गिरावट आई थी HDFC Bank में। अब कहा जा रहा था कि HDFC Bank यहाँ से भी टूट सकता है और वन थाउजेंड के लेवल पर देखने को मिलेगा। लेकिन हम जानते हैं HDFC Bank सबसे लीडिंग कंपनी में से एक है, क्योंकि ये पूरे प्राइवेट सेक्टर के सबसे टॉप मोस्ट बैंक में से एक है HDFC Bank, और ये निफ्टी बैंक के टॉप मोस्ट में भी हमें देखने को मिलते हैं। मतलब एक तरह से कहें तो पूरे निफ्टी बैंक को ये लीडिंग कर सकता है अकेले ही HDFC Bank. अगर आप देखोगे तो HDFC Bank में तीन परसेंट की तेज़ी जब आई थी तो उस समय निफ्टी बैंक लगभग दो परसेंट के आसपास तेज़ी में देखने को मिला था। तो काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट डालता है ये निफ्टी बैंक में, क्योंकि इसका जो इन्वॉल्विंग है निफ्टी बैंक में काफ़ी ज़्यादा है, जिससे आप समझ सकते हैं दोस्तों कि जो निफ्टी बैंक का पूरा जो भरोसा है वो HDFC Bank पे हमें देखने को मिलेगा। और इन्होंने तीन महीने के अंदर ट्वेंटी परसेंट का रिटर्न दिया अपने सारे इन्वेस्टरों को, और एक मंथ के अंदर जो ट्वेल्व परसेंट का रिटर्न हमें देखने को मिला है काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव है। मतलब जो लोग चाह रहे थे कि बहुत ही जल्द अब एच डी एफ सी देने वाले, और इसके पहले भी मैंने वीडियो में बताया भी था कि शेयर में अब तेज़ी आएगी, जो लोग पहले से बाई करके रखें होल्ड करें, और आने वाले समय में हमें ये टू थाउजेंड का लेवल देखने को मिलेगा। भले ही ब्रोकरेज फर्म नाइनटीन हंड्रेड का टारगेट दे रहे हैं, पर लेकिन मेरा मानना है कि ये टू थाउजेंड के लेवल तक ये जा सकता है, ऐसा मेरा मानना है। और अगर आप देखोगे तो लगभग मार्केट जब ओपन हुआ था साढ़े नौ बजे के आसपास, नौ थर्टी ए एम के आसपास, जो HDFC Bank जो था वो ट्रेड कर रहा था सत्रह सौ सत्तर रुपीज़ पे। मतलब स्टार्टिंग में ही शेयर ने अढ़ाई परसेंट के आसपास तेजी दिखा दी थी पूरे बी एस ई सेक्शन में। तो आप समझ सकते हैं दोस्तों कि HDFC Bank के साथ अब आगे में क्या होने वाला, आपको क्या लगता है हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा।
और हम मेरा माने तो HDFC Bank अब आने वाले समय में ये और भी प्राइसेस में हमें देखने को मिलेगा, क्योंकि अभी आप देखोगे तो HDFC banking जो है सबसे लीडिंग बैंक में से एक है। और HDFC Bank ऐसी बैंक है जो बहुत सारी ऐसी जो प्रोजेक्ट है ये रन करवाती है, जो फंड प्रोवाइड करवाती है और जो इनका अर्निंग है, अगर हम अर्निंग की बात करें तो यहाँ पे हम क्वार्टरली रिजल्ट अगर देखेंगे तो शेयर का जो नेट प्रॉफिट है तो इस बार मार्च 2024 का हमें 18,000 के आसपास देखने को मिल रहा है, जो कि पिछले यानी दिसंबर 2023 में हमें 17,718, मतलब कुछ तो अच्छा इंप्रूवमेंट हुआ था क्वार्टरली रिजल्ट में। लेकिन अगर हम बात करें दोस्तों, इनका जो सबसे ज़्यादा जो अर्निंग होता है वो इंटरेस्ट से हमें देखने को मिलता है, क्योंकि इस बार शेयर ने जो मार्च 2024 में जो इंटरेस्ट हमें अर्निंग देखने को मिला है वो है 43,692 रुपीज़ के आसपास, जो कि पिछले बार 43,242 रुपीज़ देखने को मिला। मतलब थोड़ी बहुत इंटरेस्ट में हमें बढ़ोतरी देखने को मिला क्वार्टरली रिजल्ट में। लेकिन हम कहेंगे दोस्तों इस बार का रिजल्ट जो था इनका उतना ज़्यादा हमें अच्छा देखने को नहीं मिला, क्योंकि शेयर से जो एक्सपेक्टेड किया गया था उस बार उन्होंने उसके हिसाब से खरा नहीं उतरा, जिसके कारण शेयर्स में हमें थोड़ी बहुत गिरावट भी देखने को मिला था। शेयर्स की अगर हम कंपेयर करें अदर बैंकों के साथ, जैसे हम आईसीआईसीआई बैंक के साथ कंपेयर करेंगे तो जो HDFC Bank का जो पी रेशियो है 21 पी हमें देखने को मिल रहा है, जो कि आईसीआईसीआई बैंक का 19 है। और अदर किसी भी बैंक का हम देखें तो सारा P ratio HDFC bank का जितना ज़्यादा स्टेबल है उतना अदर बैंकों का नहीं देखने को मिलता है। और इनका मार्केट कैप की बात करें दोस्तों तो लगभग यहाँ पे 13 लाख के आसपास हमें देखने को मिल रहा है इनका मार्केट कैप HDFC Bank का। और देखेंगे दोस्तों तो इन्होंने अपने तरफ से डिविडेंड भी प्रोवाइड की है। इसका जो सेल्स क्वार्टरली जो ग्रोथ है अच्छा खासा देखने को मिला। अदर कंपेयर करें तो 79,000 के आसपास हमें इसका सेल्स का क्वांटिटी देखने को मिलता है। तो ओवरऑल अगर बात करें दोस्तों जितने भी बैंकों के साथ अगर हम कंपेयर करें तो नंबर वन पे HDFC Bank ही है और आगे भी रहा, क्योंकि जो इसकी मार्केट कैप है काफ़ी ज़्यादा है, काफ़ी ज़्यादा मार्केट कैप वाली ये कंपनी है दोस्तों। अगर हम बात करें दोस्तों इनका जो शेयर होल्डिंग पैटर्न्स है तो प्रोमोटर्स की अगर हम जून 2024 की बात करें तो इस बार इनका जीरो देखने को मिल रहा है। चाहे मार्च की भी बात करें जीरो ही परसेंट है, दिसंबर में भी जीरो, सितंबर 2023 में भी जीरो, उसके पहले जून 2023 में हमें 25% की होल्डिंग देखने को मिला था प्रोमोटर्स के तरफ से। उन्होंने अपनी सारी होल्डिंग सेल कर दी और इस जो खरीदारी आई वो है एफ आईज़ के तरफ से देखने को मिला। इस बार जून 2024 में 41.7% की हमें होल्डिंग देखने को मिल रही है। बात करेंगे मार्च दो हज़ार चौबीस चौबीस में तो 47.83% हमें देखने को मिला है मार्च 2024 में। तो लगातार होल्डिंग्स जो है एफ आईज वो बढ़ा रहे हैं, डी आईज भी अपनी होल्डिंग बढ़ा रहे हैं, 33% से 35% इन्होंने कर दिया। पब्लिक की होल्डिंग थोड़ी सी घटी है क्योंकि उनका उस समय थोड़ा भरोसा भी घटा था, 18.64% से 17.44% हो गया।
तो शेयर होल्डिंग पैटर्न में प्रमोटर्स का जो भरोसा है वो दम है ही नहीं। बात करेंगे एफ आई ही है जो इनके तरफ से हमें संभाल के रखा है HDFC Bank limited को। और क्योंकि जो एच डी एफ सी का वर्क है ना दोस्तों, थोड़ा हमें बाहर भी ज़्यादा देखने को मिलता है, इसलिए एफ आईज़ का भी ज़्यादा इंटरेस्टेड है, तो ज़्यादा थोड़ा हमें एफ आईज़ की तरफ से देखने को मिलता है HDFC BANK में। तो अब आगे क्या होगा HDFC BANK में, देखिए दोस्तों बहुत बड़े बड़े ब्रोकरेज फर्म की तरफ से जो नाइनटीन हंड्रेड टू थाउजेंड का लेवल का जो टारगेट दिया गया, मेरे हिसाब से ये अचीव कर सकता है। बहुत ही जल्द हमें देखने को मिलेगा कि ये सारे लेवल को ये अचीव करेगा। वापस से थोड़ी बहुत बीच में हमें उतार चढ़ाव देखने को मिलेगा, नो डाउट। मैं कहूँगा हमेशा बाई ऑन डिप्स की स्ट्रेटेजी अपनाइए, थोड़ी सी गिरावट पे आप खरीद सकते हैं और इसे लॉन्ग टर्म के लिए ही रख के रखिए, क्योंकि ये जो शेयर है ये शॉर्ट टर्म के लिए है ही नहीं कि आप तुरंत लिया और तुरंत ही आपको प्रॉफिट दे दे। यहाँ मैंने जितनी बातें बताई सिर्फ educational purpose के लिए बताई, ये मेरा मानना है कि ऐसा हो सकता है। बिना अगर आपको इन्वेस्ट करना हो तो अपने financial advisor के बिना आप कोई भी इन्वेस्ट ना करें। तो चलिए दोस्तों आज के लिए हम इतना ही रखते हैं। अगर आपको video अच्छा लग रहा हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस नए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा। Thank you दोस्तों।